Happy Republic Day to all my friends. आज है 26 जनवरी और आज के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के साथ हम स्टैटिक जीएस को भी देखेंगे और आप इसकी pdf जो है हमारे telegram group से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन रिपब्लिक डे से ही रिलेटेड है। सेवेंटी फर्स्ट रिपब्लिक डे के मुख्य अतिथि चीफ गेस्ट कौन है? Option A Cyril Ramaphosa, Jair Bolsonaro, Xi Jinping, Scott Morrison. तो ये इस बार के जो चीफ ऑफ गेस्ट हैं वो है जैर बोल्सोनारो। जैर बोल्सोनारो जो हैं वो इस बार के ब्राज़ील के राष्ट्रपति हैं और ये चीफ ऑफ गेस्ट हैं। पिछली बार के सिरिल रामफोसा थे, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा जाता है हर जगह, इस बार के चीफ गेस्ट कौन है। साथ ही साथ चीन के राष्ट्रपति और स्कॉट मॉरिसन ऑस्ट्रेलिया के राष्ट्रपति। दोस्तों स्टैटिक जीए के पार्ट, जीएस के पार्ट में हम आज ये रिवीजन करेंगे कि हम रिपब्लिक डे 26 जनवरी को ही क्यों मनाते हैं और इसके पीछे क्या हिस्ट्री है, ताकि हिस्ट्री के सारे पॉइंट्स आपके रिवीजन हो जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा संविधान बन के शुरू शुरू हो गया था, बन गया था कम्प्लीटली 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। दोस्तों इसी टाइम हमारा संविधान तीन सौ पंचानवे आर्टिकल, आठ भाग और आठ शेड्यूल, बाईस भाग, ये सारे पार्ट लागू हो गए। आज तो आप जानते होंगे लगभग एक सौ संविधान में, और साथ ही साथ एक सौ तीन अमेंडमेंट हो चुका है संविधान में अभी अभी के वक्त में। अब देखते हैं 26 जनवरी को हमारा क्यों लागू हुआ संविधान 26 नवंबर बन जाने के बावजूद। तो 26 जनवरी को कांग्रेस ने अपने लाहौर अधिवेशन में, जो कि रावी नदी के तट पे हुआ था, ये घोषणा किया था कि 26 जनवरी को हम लोग पूर्ण स्वराज दिवस मनाएंगे। तो इस स्वराज दिवस को याद करने के लिए हमारा संविधान 26 जनवरी को लागू किया गया ताकि इसकी इंपॉर्टेंस बरकरार रहे। साथ ही साथ कुछ और हम चूँकि इस दिन झंडा फहराते हैं और राष्ट्रगान गाते हैं, तो इससे रिलेटेड जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट्स हैं उसको देख लेते हैं। सबसे पहले हमारे झंडे को कब एडॉप्ट किया संविधान सभा ने, इसको देखते हैं। तो जुलाई बाईस उन्नीस सौ सैंतालीस को, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा संविधान, संविधान ने, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने इस झंडे को एडॉप्ट किया, इस झंडे को अपनाया बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। साथ ही साथ आपको ये भी याद होना चाहिए कि 24 जनवरी 1950 को हमारे राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत दोनों को अपनाया गया था, 24 जनवरी 1950 को। इसके साथ साथ कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड और भी बेसिक फैक्ट्स जानते हैं जो कि बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का सबसे पहला आइडिया किसके दिमाग में आया था? तो आप अगर जानते होंगे तो ठीक है, एम एन रॉय को अगर आप जानते होंगे, जो कि मार्क्सिस्ट मूवमेंट के लीडर थे, कम्युनिस्ट थे, तो इनके आइडिया दिमाग में आया था सबसे पहले ये। लेकिन इसका जो फॉर्मली डिमांड हुआ था ये कांग्रेस के 1938 के अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया फॉर्मली। तो आप ये जरूर याद रखेंगे, मैंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन के वीडियो में ये बताया है, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। चलिए अगला जो है, उसके बाद कैबिनेट मिशन आया 1946 में। इसका स्पेशल पर्पस था संविधान सभा का निर्माण करना ताकि कॉन्स्टिट्यूशन बन पाए। तो कैबिनेट मिशन जो आया, सर स्टैनफोर्ड क्रिप्स, ये लोग इसके मेंबर थे और इन्होंने सुझाव दिया कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाने का। तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनना शुरू हुआ। 9 दिसंबर को पहली मीटिंग होती है 1946 में, जिसके अस्थायी अध्यक्ष चुने जाते हैं डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। इसके साथ साथ 11 दिसंबर को अस्थायी अध्यक्ष मतलब परमानेंट चुने गए हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो 9 दिसंबर को कौन हो गए? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद चुने गए हैं अस्थायी मतलब परमानेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब 13 दिसंबर से कुछ हिस्टोरिकल बातें और जो पूछी जाती हैं वो देखते हैं। 13 दिसंबर को पंडित जे एल नेहरू ने ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन पास किया था। ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन क्या है? ये भारत का प्रस्तावना संविधान का जो आज हम देखते हैं वो ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन उस समय उसे कहा जाता था और वही आगे डेवलप होकर ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन प्रस्तावना बना। तो 13 दिसंबर ये डेट तीनों जरूर याद रखिएगा दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और कुछ खास बातें और आपको बता दें हम इसके साथ साथ कि हमारे संविधान में राष्ट्रपति जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उनको भी सबसे पहला राष्ट्रपति मनोनीत किया। और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली मतलब संविधान सभा के प्रेसिडेंट तो थे हमारे राजेंद्र प्रसाद, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट कौन थी? तो एच सी मुखर्जी, इनका नाम जरूर याद रखिएगा, ये वाइस प्रेसिडेंट थे। एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि हमारे संविधान के कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइज़र, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कौन थे? कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइज़र थे बी एन राव, हमारे संविधान के कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइज़र थे। तो ये सब क्वेश्चन जरूर याद रखिए और बार-बार रिवीजन कीजिए। आपको अभी मैंने बताया 13 दिसंबर 1946 को ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन पास किया गया था, उसको लाया गया, लेकिन उसको टोटली पास कब किया गया? 22 जनवरी 1947। झंडा के बारे में मैंने 22 जुलाई बताया था, आप ये ध्यान रखेंगे, हमारे फ्लैग को एडॉप्ट किया गया, ठीक है। तो इन सब फैक्ट्स के साथ आप ज़रूर इसको रिवीजन हो गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें। चलिए, हमारे पहले राष्ट्रपति जो चुने गए थे वो किस डेट को चुने गए थे? वो भी 24 जनवरी को ही चुने गए थे। आपको जानकर बहुत आश्चर्य होगा कि संविधान हमारा बनके तैयार हुआ 26 नवंबर को, इसी के साथ कुछ जो हैं आर्टिकल्स लागू हो गए थे और बाकी के सारे आर्टिकल्स वो बाद में लागू हुए। जो 26 नवंबर से ही आर्टिकल्स प्रभावी हो गए थे उनमें हम अगर बात करें तो आर्टिकल 5, 6, 7, 8, 9, 60, 324, 324 मतलब इलेक्शन कमीशन, अगर आपने नहीं देखा होगा तो आप मेरा वीडियो जाके देख सकते हैं। तीन सौ छियासठ, तीन सौ सड़सठ, तीन सौ उनासी, ये सब जो हैं आर्टिकल्स लागू हो गए थे। इलेक्शन कमीशन पहले ही आ चुका था। ये सारे प्रोविज़न 26 जनवरी से पहले लागू हो चुके थे।
अब बात करते हैं इलेक्शन कमीशन की। इलेक्शन कमीशन आ गया था अस्तित्व में 25 जनवरी 1950 को, इसीलिए इस दिन मतदाता दिवस मनाया जाता है, जो कि रिसेंट में हमारा क्वेश्चन भी है और इसको मैंने बताया है बहुत अच्छे से। इस बार का थीम क्या है? इस बार का थीम इलेक्टोरल लिटरेसी फॉर और प्रोग्रेसिव डेमोक्रेसी। तो इतने कम समय में मैंने आपके इतने फैक्ट्स जीएस के रिवीजन करा दिया। आई होप आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आप वीडियो को लाइक शेयर एंड अपने दोस्तों से सब्सक्राइब जरूर करवा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑस्ट्रिया, दूसरा करंट अफेयर्स, ऑस्ट्रिया के मेटन कप निशानेबाजी में अपूर्वी चंदेला ने कौन सा पदक जीता? तो ये जो है इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। अपूर्वी चंदेला ये जो है शूटर हैं, ये भी आप याद रखिएगा। ये पूछा जाता है कि किस खेल से रिलेटेड हैं, तो ये शूटर हैं। चलिए, किस बैंक ने अभी कार्डलेस निकासी की व्यवस्था की है? तो option A S B I, I C I C I, P N B और यू डी बी। तो ये जो है कार्डलेस निकासी की सुविधा आई सी आई सी आई बैंक के द्वारा किया गया है और ये बीस हज़ार तक आप बिना कार्ड के विड्रॉ कर सकते हैं पैसे। तो आई सी आई सी आई को जरूर याद रखें, ये रिसेंट में किया गया है। अब या बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, गगनयान मिशन के लिए फ्लाइट सर्जन की ट्रेनिंग कौन सा देश देगा? तो ऑप्शन ए रूस, बी फ्रांस, सी चीन और डी जापान। तो हमारा ये जो क्वेश्चन है इससे रिलेटेड मैंने कई तरह के फैक्ट्स अपने डेली करंट अफेयर्स में बताता हूँ मैं। फ्लाइट सर्जन की ट्रेनिंग ये जो फ्रांस के द्वारा दी जाएगी। अभी मैंने कुछ दिन पहले बताया था गगनयान मिशन के लिए 2022 में जो है भारत के मैंड मिशन स्पेस में भेजे जाएंगे और ये लोग लगभग एक सप्ताह स्पेस में रहेंगे और ढेर सारी रिसर्च करेंगे। तो इसके लिए चार एयरफोर्स के पायलटों को सेलेक्ट किया गया था। कितने? चार। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ इन चारों को रूस में ट्रेनिंग दिया जाएगा, रूस के वहाँ एस्ट्रोनॉट ट्रेनिंग सेंटर के द्वारा। Major Yuri Gagarin astronaut training centre वहाँ है, उसमें इन लोगों को ट्रेनिंग दी जाएगी। तो रूस जो है चारों एयरफोर्स के सैनिकों को, एयरफोर्स के पायलटों को ट्रेनिंग देगा। लेकिन फ्लाइट सर्जन, इनका काम क्या होगा, इनमें मेडिकल हेल्थ जो होगा उनके, उससे रिलेटेड इनको ट्रेनिंग दिया जाएगा फ्रांस के द्वारा। अगर वो लोग जाते हैं तो वहाँ मेडिकल रिलेटेड कोई भी इशू होता है, मेडिसिन या फिर कुछ भी, तो उसकी ट्रेनिंग फ्रांस उन्हें देगा। तो ये आप ज़रूर याद रखें, ये फ्रांस है और वो रूस है, दोनों में ज़रूर अंतर रखिए। चीन की बात करें, चीन की स्पेस एजेंसी का क्या नाम है? सी एन एस ए। तो ये ज़रूर याद रखिएगा चीन। साथ ही साथ जापान जो है, जापान की राजधानी टोक्यो, येन यहाँ की करेंसी, चीन की बीजिंग और शी जिनपिंग वहाँ के राष्ट्रपति हैं। रेनमिनबी या युआन वहाँ की करेंसी। रूस मॉस्को रूबल। फ्रांस जो है इसकी राजधानी है पेरिस, और पेरिस किस नदी के किनारे है? बहुत बार पूछा गया है। पेरिस जो है वो सीन नदी के किनारे पूछा गया है। नदियों की बात हो रही है तो कुछ नदी की और बात करें, चीन की सबसे लंबी नदी जो है हांगहो, उसे चीन का शोक भी कहा जाता है। और येलो रिवर कहाँ पाया जाता है? ये भी येलो रिवर चीन में ही है। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स रिवर से रिलेटेड याद रखेंगे।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आईएमएफ के अनुसार भारत की जीडीपी क्या रहेगी? तो रिसेंटली सारे जो भी बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन हैं उन्होंने अपने जीडीपी फॉरकास्ट इंडिया के लिए कम कर दिए हैं। तो आईएमएफ के हिसाब से इंडिया की जीडीपी जो है वो 4.8% ही रहेगी, जो कि काफ़ी कम है। तो देखते हैं आईएमएफ के बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स। आईएमएफ की स्थापना हुई थी 1945 में और वाशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। इसकी जो प्रेसिडेंट है वो कौन है? क्रिस्टीना जॉर्जिवा, ये इसकी यहाँ की प्रेसिडेंट है। साथ ही साथ यहाँ के चीफ इकोनॉमिस्ट कौन है? ये भारतीय मूल के हैं, तो इनका नाम जरूर याद रखिए, गीता गोपीनाथ, ये यहाँ की चीफ इकोनॉमिस्ट इंडियन मूल की हैं। तो ये सब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। अब बात करते हैं वर्ल्ड बैंक के द्वारा। तो वर्ल्ड बैंक के द्वारा और रिजर्व बैंक के द्वारा दोनों के द्वारा 5% जीडीपी का अनुमान लगाया गया है। और चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में डीएसी ने कितने करोड़ रुपए के रक्षा उपकरण खरीदेगा? दरअसल डीएसी ने ये जो रक्षा उपकरण खरीदेगा ये सारे स्वदेशी होंगे, मतलब हमारे देश में ही निर्मित होंगे। डीएसी क्या है? डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल। एक्विजिशन मतलब अधिग्रहण, काउंसिल है। इनका काम होता है जितने भी रक्षा उपकरण है उनको खरीदना, उनको सरकार के लिए प्रोजेक्ट तैयार करना कि कहाँ से खरीदा जाए। तो ये जो है इक्यावन सौ करोड़ की खरीदे जाएंगे, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस आंकड़े को जरूर याद रखिए। साथ ही साथ हमने अभी बताया था चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के पोस्ट के बारे में, जो डिफेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत एक नया मिनिस्ट्री भी बनाया गया है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के लिए। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो काइंडली डिस्क्रिप्शन में जाके आप उसे देख सकते हैं, लिंक को ढूंढ के। उससे क्या होगा, उससे रिलेटेड चूंकि वो मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है और उससे रिलेटेड सारे फैक्ट्स आपके रिवीजन हो जाएंगे। तो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के लिए जो नई मिन-, अ, नई डिपार्टमेंट बनाई गई है उसका नाम है DMA, department of military affairs. तो आप लोग विजिट कर सकते हैं और उसे देख सकते हैं। डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स के हेड होंगे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है हमारे? विपिन रावत। और इसी के साथ आर्मी के भी जनरल कौन बने हैं? मनोज मुकुंद नरवाने। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स याद रखेंगे। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। आरबीआई ने किस टेलीकॉम कंपनी के एम पैसा को रद्द कर दिया है? तो एम पैसा जो था वोडाफोन का था, इसे आरबीआई ने रद्द कर दिया है, आपको ये पता होगा और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा जा सकता है, तो इसे याद रखिए। आज मैंने एक भी अलग से रिवीजन के क्वेश्चन नहीं डाले हैं, सारे न्यू क्वेश्चन डाले हैं, तो इसे लास्ट तक जरूर देखिए और इस वीडियो को लाइक जरूर करें। अगला क्वेश्चन है, किस टेलीकॉम कंपनी ने अभी यूपीआई पेमेंट सुविधा शुरू की है? तो एयरटेल पेमेंट था पहले से, आपको जानते हैं, तो ये अभी शुरू किया गया है रिसेंट में जियो, जियो नेटवर्क है उसके द्वारा, रिलायंस समूह का जो पेमेंट नेटवर्क है, ये इन्होंने अपना यूपीआई पेमेंट सर्विस शुरू कर दिया है। अगला क्वेश्चन है, रिसेंटली उत्तर प्रदेश सरकार ने किस आईआईएम के साथ एमओयू साइन किया है? Option A Hindu university, IIM Bangalore, IIM Indore. तो इसके राइट आंसर होगा आईआईएम इंदौर के साथ ये समझौता साइन किया गया है और Indian Institute of Management Indore के साथ ये समझौता पुलिस प्रशिक्षण इन सब केसों में और बहुत ही हाईटेक फैसिलिटी के लिए किया गया है। अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश की जो आनंदीबेन पटेल हैं यहाँ के गवर्नर हैं और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश में ही नेशनल पुलिस यूनिवर्सिटी पहला भारत का खुलेगा उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा में, और अटल बिहारी वाजपेयी के नाम से स्टेडियम भी बन रहा है लखनऊ में। इंडिया की पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी कहाँ खुलेगी? तो ये खुलेगी कुशीनगर में। तो ये सब एक्स्ट्रा फैक्ट्स जरूर याद रखिएगा, जो यूपी के बच्चे हैं वो यूपी के सारे एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है दादर एवं नागर हवेली एवं दमन एवं दीव। मैंने बताया था पिछले करंट अफेयर्स में कि इनको अब एक बना दिया जाएगा, एक यूनियन टेरिटरी। तो इसका राजधानी क्या होगा? तो इसका राजधानी दमन होगा। तो ये आप जानते होंगे दादर एवं नागर हवेली एवं दमन की राजधानी कहाँ होगी? तो दमन होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो है आपको कमेंट करके बताना है, मैंने इसका आंसर बता चुका हूँ। मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो इसको, इसके बारे में मैं डिटेल से बता भी चुका हूँ। और साथ ही साथ आप प्लीज़ कमेंट करें, आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, कमेंट करना चाहिए। साथ ही साथ ये बताएं कि आपको कौन से टॉपिक पे और वीडियो चाहिए। इसको लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और happy Republic Day again to all of dear my countryman. Thank you so much.